हम सब को कभी न कभी तो क्रोध आता ही और आए गा भी मनुष्य इनी भावों से हम जुड़े हैं किन्तु ये क्रोध क्यों आता है कभी सोचा है आप ये क्रोध तब आता है जब हमारे मन के अनुसार कुछ नाम जैसे कभी कोई हमारी बात नामा या कभी हमें पराजें प्राप्त हो जाए किन्तु इन सारी परिस्थितियों में आधार एक ही है कि कहीं न कहीं किसी न किसी स्थान पे हम दुर्बल हैं क्रोध जन्म लेता है हमारी दुर्बलता से और फिर वो हमारी सबसे बड़ी दुर्बलता बन जाता है यदि क्रोध को वश्मेना रखा जाए तो भ्रह्म जन्म लेता यदि भ्रह्म को वश्मेना रखा जाए तो विवेक व्यागर होने लगता और यदि व्यागरता को वश्म शून्य हो जाती है और फिर उस व्यक्ति का पतन हो जाती है इसलिए अपने क्रोध पर वश रखें और अपने मन को शांत होने के लिए राधे राधे